नमस्कार, आपका स्वागत है। दोस्तों, अगर किसी मनुष्य के हाथ से गलती से कोई छिपकली मर जाए तो उसे क्या करना चाहिए, जानते हैं शास्त्रों में इसके बारे में क्या बताया गया है। दोस्तों, छिपकली एक ऐसा जीव है जिससे किसी को डर लगता है तो कोई उससे घृणा करता है। कोई भी अपने घर में छिपकली को देखना पसंद नहीं करता। जब भी घर में छिपकली दिखाई देती है तो लोग तुरंत ही चौकन्ने हो जाते हैं और उसे अपने घर से बाहर निकालने का प्रयास करते हैं और अनेक उपाय अपनाकर उसे अपने घर से बाहर निकाल भी देते हैं। और कुछ लोग तो ऐसे होते हैं जो छिपकली को मार ही डालते हैं। लेकिन दोस्तों, ऐसा करना किसी भी दृष्टि से सही माना नहीं जाता। ये जीव हत्या तो है ही, साथ ही हमारे शास्त्रों में यह भी कहा गया है कि छिपकली को कभी मारना नहीं चाहिए, क्योंकि ऐसा करने से हमें पाप लगता है। दरअसल छिपकली को लेकर हमारे मन में अनेक प्रकार की भ्रांतियां होती है। शायद आप इस बात को नहीं जानते होंगे कि छिपकली को शास्त्रों में एक महत्वपूर्ण प्राणी माना गया है और भारत में आज भी कुछ मंदिर ऐसे हैं जहाँ पहले छिपकली की पूजा की जाती है और बाद में देव दर्शन किए जाते हैं। वहाँ पर छिपकली के दर्शन किए बिना आपकी पूजा संपन्न मानी नहीं जाती। कुछ लोग जो इस बात को जानते हैं वे अपने घर में छिपकली का होना अत्यंत शुभ मानते हैं। दोस्तों, कहते हैं कि पशु पक्षियों को किसी भी महत्वपूर्ण घटना का अंदेशा पहले ही हो जाता है, इसलिए आपने भी गौर किया होगा कि पशु पक्षी कई बार बेचैन हो जाते हैं और चिल्लाने या शोर मचाने लगते हैं। इसी तरह हमारे घर में रहने वाली छिपकली भी भविष्य की घटनाओं के लिए आगाह करती है। माना जाता है कि घर में यदि छिपकली दीवार पर ऊपर की ओर चढ़ते हुए दिख जाती है तो यह हमारी उन्नति और प्रगति का प्रतीक होता है। लेकिन यदि छिपकली नीचे की तरफ आती दिखाई दे तो इसका विपरीत परिणाम मिलता है और यह हमारी अवनति का संकेत हो सकता है। तो चलिए दोस्तों, आज हम देखते हैं कि छिपकली के दिखाई देने से, घर में छिपकली होने से, हमारे किसी विशेष अंग पर छिपकली गिरने से हमारे जीवन पर क्या प्रभाव पड़ता है। इसके साथ ही अगर हमारे हाथों से गलती से छिपकली की मृत्यु हो जाए तो हमें क्या करना चाहिए। पर उससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही वीडियो को लाइक करना ना भूले। पहली बात दोस्तों, शास्त्रों में छिपकली को माता लक्ष्मी जी का एक रूप माना गया है, इसलिए अगर आपके घर में दीपावली के दिन कैसे अचानक ही छिपकलियां आ जाती है तो उसे भूल कर भी ना भगाए, बल्कि उस पर हल्दी कुमकुम छिड़क कर उसकी पूजा करे। या आपके घर में धन और समृद्धि आने का संकेत होता है, या फिर आपकी कोई विशेष मनोकामना पूरी होने का संकेत भी हो सकता है। तीन छिपकलियों का एक साथ देखना अत्यंत शुभ माना गया है। ये धन के आगमन का संकेत होता है। दूसरी बात दोस्तों, छिपकली अपने शिकार को पकड़ने के लिए दीवार पर तेजी से चलती है, जिसके कारण कभी वह पैर फैलाने के कारण नीचे गिर जाती है। हालांकि ऐसा होना बहुत ही दुर्लभ होता है, इसलिए यदि छिपकली गिरकर हमारे शरीर पर आ जाती है तो इसके हमें शुभ और अशुभ फल मिल सकते हैं। शास्त्रों में पुरुषों के दाएं और महिलाओं के बाएं अंग का महत्व होता है, इसलिए यदि महिलाओं के बाएं अंग पर और पुरुष के दाएं अंग पर छिपकली गिरती है तो इसके शुभ परिणाम प्राप्त होते हैं। तीसरी बात, पुरुषों के सामने के अंग जैसे मस्तक, पेट, नाभि, हृदय या छाती पर chipkali ka girna शुभ माना गया है और महिलाओं की पीठ पर छिपकली गिरती है तो इसके शुभ परिणाम मिलते हैं। पुरुषों की ठोड़ी पर बाएं हाथ और पैर तथा बाएं घुटने पर chipkali ka girna अशुभ माना गया है तो महिलाओं के इन्हीं दाहिने अंग पर छिपकली गिरना अशुभ होता है। चौथी बात, दोस्तों, हमारे सपने भी हमारे भविष्य का दर्पण होते हैं। यदि आपको सपने में छिपकली दिखाई देती है तो उसका अर्थ है कि निकट भविष्य में आपको किसी विशेष कार्य में सफलता मिलने वाली है। धन लाभ होने के साथ साथ कर्ज से मुक्ति मिलने वाली है। इसलिए सपने में छिपकली का दिखना अत्यंत शुभ होता है। यदि आप सपने में किसी छिपकली का पीछा कर रहे हैं तो आप ऐसी नौकरी या व्यवसाय के पीछे भाग रहे हैं जिसमें आपको सफलता नहीं मिलेगी। पांचवी बात, दोस्तों, अगर आपको मरी हुई छिपकली बार बार दिखाई देती है तो इसे राहू के अशुभ होने का संकेत माना गया है। इस तरह के संकेतों को समझकर हमें उस ग्रह से जुड़े उपाय कर सकते हैं। अगर गलती से आपके हाथों से छिपकली मर जाए तो यह बहुत ही अशुभ माना गया है। इससे जीवन में राहू का अशुभ होता है और जीवन कष्टों से भर जाता है। राहू के अशुभ के कारण अचानक ही लोग आपके विरोध में खड़े हो जाते हैं। हाथों के नाखून भी उखड़ने लगते हैं या टेढ़े मेढ़े होने लगते हैं। इससे बचने के लिए अपने हाथ में अष्ट धातु का कड़ा पहनना चाहिए अथवा बहते हुए पानी में कांच या नारियल बहा देना चाहिए। इसके साथ ही काले कुत्ते को रोटी खिलानी चाहिए। इससे राहु का अशुभ प्रभाव कम होता है और गलती से छिपकली के मरने के पाप से भी मुक्ति मिलती है। तो दोस्तों, अगर आपके हाथों से भी गलती से छिपकली मरी है तो उससे क्षमा मांगकर पीपल के वृक्ष के नीचे डाल दे अथवा प्रवाहित जल में बहा दे। अगर ये जानकारी आपको पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट में जय माँ लक्ष्मी अवश्य लिखे, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।